अब लोग तो फिर शेम आप लोग विडियो लेकर आए हूं तो इस वीडियो जो आज का अपना टोपिक हो गाइज हिप जोइंट का एप विव जो भी बहुत का आपकी स्थरह एक्सरे करते हैं क्या पोजिशन रहेगी क्या फेक्टर रहेगा तो चलिए आज का अपना टोप पिक स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आप पढ़ेंगे जनरल अनाटमी हिप जोइंट की चीज क्या होता है यह देखिए गाइज तो हिप जोइंट में यह कौन-कौन सा यह पार्ट आता है यह चीज देखिए अपने पहले पूरा अपने नोलेज में होना चीज है कि पिर यह कुश आर्चीज दिख रही है अपने फिर रिए अंदर यह सपाइन्स वगर्रा दिख रही है ठीक है उसके बाद ऐसीटाबूल्म आपको दिख रहा है और ऐसीटाबूलम के साथ-साथ क्या है यह ट्रों-चैंटर दिखने अपने को उसके बाद क्या होगा और पता है तो तो इसलिए हम मैं फ्रेंड्स हर टोपिक में आपको क्या कराता हूँ जनरल अनार्टमी पहले करवा देता हूँ तो आज का इस कुछ इस तरह का यह होगा और इसको आप तोड़ा सा टाइम लगा गए पांदस मिनिट का जरूदर हो आप है तो इसका स्क्रीन कौण सा एसका बाल अर्चोटे जोएंट उसके भार्ड क्ता है इसका बाल रांषते ह हुआ है । थिए अनधर की अपना हिप क्या होगा है यह आपने हिप mereka बॉनिट कर रहा है । इसमें क्या-क्र ओर दिखेगा, जो अपना femur है femur का उपर का उपर पार्ट आप्रोक्षिमल एस्पेक्ट है, उसमें क्या-क्र चीज दिखेगी अपने को सबसे पहले head दिखेगा, फिर femur की neck दिखी हूँ है, और greater or laser tracking चेंटर स्थ दिखी है, यह चीज आपने चीक है तो इस case में guide के case में भी ये चीज़ चेक करेंगे आपा या फिर क्या होगा कई बार patient क्या होता इन्स्टेबल होता या फिर अपने वो चलने फिरने में दिक्कत आती है उसको उसको बोलते है कोई fracture addition location होगी उस case में भी आपा एक सरे करेंगे इसको आपा trauma की cases में बोल सकते है और साथ साथ में क्या होगा the ap image allows a comparison of both hips to be made और कई बार क्या होता है कि आपा दोनों hip है right और left hip है दोनों को चेक करने के लिए compare करने के लिए भी यह जो normal एक सरे करवा लेते हैं ठीक है उसके बाद क्या positioning रहेगी इन चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना है यह थोड़सी ना वो controversy वाले topics आप समझने में थोड़सी दिक्कत होती रहती है बंदों को तो अगर आप technically की नीच जाना आपा सिर्फ simple बात करेंगे ठीक है सबसे first point यह कह रहे है दा patient lies supine and symmetrical on x-ray table with medial sagittal plane parallel to the table top तो इसमें यह बात करें patient क्या होगा patient supine होगा और supine होने के बाद symmetrical होगा exit table पे ठीक है मतलब जो midline है उसके बिचो बिच अपने patient को रखना है ठीक है उससे क्या होगा उस जो उसका medial sagittal plane है वो perpendicular होजएगा table के है ठीक है यह सी जाद रखना उसके बाद यह next point यह कह रहा है कि the midline of the patient must coincide with centered primary beam and table buck की mechanism तो उसमें यह बात कह रहा है जो patient की midline है वो किस से जो match उनीच जो अपनी table के जो बोल सकते हो table buck की mechanism है उसके अंदर एक line लगी होगी आपने कभी notice किया होगा या फिर इस तरफ पेच लगा होगा और head की तरफ जो पाँ की तरफ पेच लगा होगा वो दोनों centering rubber होगी ठीक है तो उसको आपन line बोलते है centering line जो table पे उसके bits-o-bits patient होना चाहिए ठीक है उसके बात यह point कहा रहा है कि in case of patient remains on trolley ideally they should be position down the midline and adjusted to the achieve and option projection dependent degree of mobility और कई बार क्या होता है आप ट्रोली पे या फिर बोल सकतो patient movable नहीं है तो उस case में आपा या फिर कई बार emergency में hip x-ray आपने बोल सकते आई शू इशू में इतरुद्री करने पर जाते है तो उस case में आपा क्या करेंगे case rate को patient के निच्चे लगाएगे और आपा कुछ इस तरह से आपा process करेंगे कि जितनी हो patient moving mobility है जितरा move कर सकता है उसी के coding आपा क्या करेंगे अपने जो positioning है उसको आपा adjust कर लेंगे अपने जो बोल सकते एक अच्छा रिडियोग्राफर वो इस चीज को अच्छी तरह से समझ सकता है guys चिक उसके बाद कहा रहा है कि to avoid pelvic rotation the anterior superior iliac spines must be equidistant from the table top तो इसमें यह कहा रहा है अपने को जो pelvis pelvis है उसकी rotation नहीं होना चीए उस चीज को चेक करने के लिए जो superior iliac spines है वो क्या होगी एक दूसरे से equidistant पर होना चीए टेबल टोप में यह चीज आद रखना टेबल क इंटर्ली और रोटेटर शुबरिंग फेमरल नेक पहले टो तो इसमें क्या गरा है पेश्टन को क्या है थोड़ से उसके जो ली में उसको अबड़क्ट का देना और इंटर्ली रोटेट का देना बिल्कुल मामूली साथ उससे क्या होगा कि जो femoral head है बोल सकते नेक है वो करेंगे सेंटर इन अमीड दाइन विद वर्टिकल भीम तो अपनी सेंटरिंग का करेंगा यह चीज देखो अपने को कैसिट का लगा रहे है सबसे पहले यह देखिए अपा इमेज देखेंग ना उसमें आपको अच्छी तरह समझाओंगा सेंटरिंग वगरा अच्छीक है यह बात और सापा बेसिक्स कह लेते हैं उसके बाद असेंटियल इमेज क्रेक्टरिस्टिक्स फोर बेसिक प्रोजेक्शन ऑफ बोथ हिपस बोथ ट्रों चैंटर्स एंड अपर थाड़ोधा फिमोरा मस्टी बीजिबल तो उसमें यह बात कर रहा है अपने को दोनों च्रों इसमें यह बात कर रहा है अपने को प्रोपर दिखनी चीए उसके साथ कोई भी आटिफेक्ट नहीं अच्छी कोई बार क्या होता है इस रिजन में कोई पेशन पेंट डार की है या फिर जिन वगरा होगी तो उसके आपा गाउन वगरा देंगे वो चेंज करवा लेंगी प तो थोड़ा सा चारा जैसे चारा अंगल आपा उपर ले सकते हैं थोड़ा सा ऊपर लेके फिर अपनी जो सेंटरिंग कर देंगे तो उससे क्या होगा अपनी जो यहां से लेके यहां तक का रीजन आजेगा ठीक है तो अपने जो एक सरे आएगा बिल्कुल परफेक्ट गा और आम से 10-18 MS हो गया और 50-60 KVP पे अपनी जो इमेज आईगी वो बिल्कुल परफेक्ट आज़ी गाईज चीक है वो जो फाइनल रिजल्ट है वो कुछ इस तरह दिखे गाई यह देखिए जो इले करेश्ट इसमें तोड़ा सी कट रहा है ना देकिन अपना चल जाता है काम अपने को हीप जोइंड दिखाना इसके अंदर शीक है यह अपना प्रोपर हीप दिख रहा है अगर पहले विश की बात होती तो यह नहीं चलता लेकिन हीप जोइंड यह अपने को परफेक्ट दिख रहा है यह देख रहे है और इसके अदर एशी टा बुलब दिख रहा है head दीखरा neck दीखे लिए तो यह जित अपने को proper दीखने चाहिए गाइज तो आज का यह topic तक अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक के लिए को सबस्क्राइब करें साथ साथ आप बेल आइकन में दुबा देना ताकि आप रेडियो लोजी से लेटेड कोई भी वीडियो को मिस ना कर सको ओके थैंक यू गाइज वे नाइस दे